आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।
कावूण नमोकारं अरिहंताणं तहेव सिद्धाणं आयर्यवज्झायाणं लोयम्य सबसाहूनम। बोले देवादिदेव श्री चंद्र प्रभु भगवान की, बोले देवादिदेव श्री पार्श्वनाथ भगवान, बोले आचार्य चार्य चक्रवर्ती श्री शांति सागर जी महाराज, बोले आचार्य रत्न एक सौ आठ श्री अजित सागर जी महाराज, गुरुवर आचार्य कल्प एक सौ आठ श्री सन्मति सागर जी महाराज, बोले जैन धर्म की जय।
भगवान की जय। नाथ भगवान की जय। सागर जी महाराज की जय। जी महाराज की जय। सागर जी महाराज की जय। धर्म की जय। बोला गणनी चंद्रमती माता जी की जय। आर्यका दक्षमती माता जी की जय।
ध्यान की श्रृंखला में आर्त ध्यान का आज तीसरा पाया है, पीड़ा चिंतवन। पहला था इष्ट वियोग, अनिष्ट संयोग और तीसरा पीड़ा चिंतन। पीड़ा माने शरीर में कोई रोग उत्पन्न होने की चिंता करना। अभी रोग हुआ नहीं है, फिर भी मैं ये खाऊंगा तो ये हो जाएगा, ये खाऊंगा तो ये हो जाएगा, ये पीऊंगा तो ये हो जाएगा। इस प्रकार की जो चिंतन चलता है, जो चिंता चलती है, उसे कहते हैं पीड़ा चिंतन। होने के बाद तो शरीर में रोग होने के बाद तो वो चिंता करता ही करता है कि ये मेरा रोग कब दूर होगा, लेकिन पहले से ही उसे ये हो जाता है कि ठंडे पानी से नहाऊंगा तो सिर में दर्द हो जाएगा। इस प्रकार का जो विचार करता है वह भी पीड़ा चिंतन ही नाम का आर्त ध्यान है। इसी प्रकार प्रत्येक मानव को अपने जीवन में ये सोचना चाहिए कि जो होना है वो शरीर में होना है, न कि आत्मा में होना है। जो भी पीड़ा होती है ये पूर्व भव के असाता कर्म के उदय से होती है, और वह असाता कर्म किसने बांधा है? हमने ही तो बांधा है। हंस हंस करके जब बांधते हैं तब पता नहीं चलता है। कोटि भट्ट श्रीपाल सात सौ सेनाओं के साथ जंगल में भ्रमण करने के लिए निकले और सात सौ मुनिराजों को विहार करते हुए देखा। उस राज के अंदर उन्होंने सोचा कि मेरे समान संसार में कोई व्यक्ति नहीं है। ऐसा मान उनके शरीर में आया, उनकी भावनाओं में आया और वे कोढ़ी कोढ़ी करके उन सात सौ वीरों के साथ बोलते चले गए। उनने बोला, उनके साथ उनके साथी जितने थे उनने बोला, सबने असाता वेदनी कर्म का बंद किया। अब जब उस भाव के अंदर तो देखिए जितने कसाय से आप बंद करोगे उतना लंबा बंद होगा, जितने कम कसाय से बंद करोगे उतना तद्भव में उदय आकर के निकल जाएगा। लेकिन ज़्यादा कसाय से किया हुआ बंद वर्षों के बाद उदय आता है, क्योंकि हमारे आचार्य कहते हैं असाता वेदनी का बंद तीन कोटा कोटि सागर का होता है। कितना? तीस कोटा कोटि सागर का होता है। और वह उदय कब आएगा? जब तीन हजार वर्ष बीत जाएंगे तब। एक बार का बंद किया हुआ कसाय के साथ, मान के साथ और भोगों के साथ जो चीज ये बंद करता है वह उत्कर्ष अगर बंद करता है तो तीस कोटा कोटि काट का बंद होता है असाता वेदनी का, और तीन हजार वर्ष के बाद उदय आएगा। ऐसे कोटि भट्ट श्रीपाल ने असाता का बंद किया कहने मात्र से, और जब उनका उदय में आया तो फिर राजा के भाव में ही उदय आया और कामदेव की पर्याय में। सोचिए आप, श्रीपाल कोटि भट्ट कामदेव थे और उनके शरीर में इस प्रकार का रोग उत्पन्न हो गया और वह एक नहीं, उन्हीं सात सौ वीरों के साथ हो गया। ये जितने भी परिकर मिलते हैं भैया, ये सब पूर्व भव के उदय से ही हमारे साथ आते हैं। पूर्व भव में किसी न किसी पर्याय में वो हमारे साथ थे और आज भी वो हमारे साथ पुनः आकर के जुड़ जाते हैं। जब एक साथ बंद करते हैं तो एक साथ ही हमारे उदय आता है। जुआ खेलने वाले चार व्यक्ति होते हैं और जीतने वाला एक होता है, और जब वह जीतता है तो जितने पचास लोग खड़े हुए वहाँ उसकी ताली बजाते हैं कि अमुक आदमी जीत गया, तो सबको उस जुआ का बंद होगा, खाली ताली बजाने मात्र से। इसी प्रकार सात सौ वीरों के साथ जब कोटि भट्ट श्रीपाल को रोग हुआ और शरीर से इतनी दुर्गंध चालू हो गई कि नगर के लोग भी रहने के लिए तैयार नहीं, सब जाने के लिए तैयार। इस रोग से हम यहाँ रह सकते नहीं है, इस बदबू से हमें खाना पीना कुछ भी हमारा होता नहीं है। जब प्रजा की आवाज़ श्रीपाल कोटि भट्ट के कान में पड़ी तो उसने कहा, मैं ही क्यों न चला जाऊँ, प्रजा चली जाएगी तो पुनः राज किसके पर करेंगे, इसलिए मैं ही जंगल में क्यों न चला जाऊँ। तो सात सौ वीरों के साथ कोटि भट्ट श्रीपाल जंगल में चले गए। तो सोचिए, इस प्रकार पीड़ा का बंद हम किस भाव में करते हैं और आज किस भाव में हमारे उदय आता है। आज ये लंगड़ा, लूला, गहरा, गूंगा आदि जो भी चीज़ बनते हैं, ये पूर्व भव के कर्म के उदय से बनते हैं। किसी का हमने पैर तोड़ा होगा पूर्व भव के अंदर, तो आज हमारे पैर में भी रोग उत्पन्न हुआ, हम चल नहीं सकते हैं। ऐसी जो वेदनाएं हमारे जीवन में उत्पन्न होती है, ये हमारे ही कर्म का उदय है, न कि हम किसी दूसरे का उदय करते हैं। और शरीर के अंदर तो कितने रोग भरे पड़े हैं। एक अंगुल का एक पैरू, कितना? एक अंगुल का एक पैरू जिसके अंदर छियानवे रोग होते हैं। एक हमारी आँख होती है, इस एक हमारी आँख के अंदर छियानवे रोग होते हैं। तो पूरे शरीर में अंदर कितने रोग होंगे? करोड़ों से ऊपर। किस समय किस कर्म का उदय आ जाए, किस समय किस रोग का उदय आ जाए, हमें कुछ पता नहीं है। आज साधु सब शुद्ध भोजन करते हैं, शुद्ध खाते हैं, शुद्ध पानी पीते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन कर्म का उदय तो किसी को नहीं छोड़ता है। आज सोचते होंगे कि आज के साधुओं के तो होता ही होता है, लेकिन नहीं भैया, चौथे काल में भी बहुत सारे साधुओं को बहुत सारे रोग होते थे। आज की बात नहीं है, तो कर्म का उदय है। कर्म अनादिकाल से चले आ रहे हैं और अनादिकाल तक चलते रहेंगे। बाजीराज मुनराज ध्यान कर रहे थे, किसी ने देखा उनके शरीर के अंदर सूर्य में कोढ़ उत्पन्न हुआ था। किसी ने जाकर राजा से कहा, राजन दिगंबर साधु सब कोढ़ी होते हैं। क्या कहा उसने? जाकर राजा से कहा कि राजन दिगंबर जितने साधु होते हैं सब कोढ़ी होते हैं, सब उनके शरीर में दुर्गंध आती है, वे स्नान नहीं करते, वे दांतुन नहीं करते, इसलिए उनके शरीर में रोग पीड़ा उत्पन्न हो जाती है। राजा ने कहा ऐसा तो नहीं है। उनने कहा मैंने देखा। राजा ने कहा मैं सुबह चलूँगा तुम्हारे साथ और मैं देखूंगा कि दिगंबर साधु कैसे होते हैं।
वहाँ बहुत सारे लोग सभा में बैठे हुए थे। एक वहाँ से उठा और मुनिराज के पास पहुँचा। मुनिराज से हाथ जोड़कर विनती करी, भगवान कल प्रातःकाल राजा यहाँ पर आपको देखने के लिए आएगा। अगर ये आपके शरीर में कोढ़ रहा तो आज से नहीं, हमेशा के लिए ये हो जाएगा कि दिगंबर साधु कोढ़ी होते हैं। धर्म की हानि होगी, धर्म का अपमान होगा और धर्म के अंदर गहराई नहीं पहुंच पाएगी और वे धर्म के विरुद्ध होते चले जाएंगे। मुनिराज ने कहा, बेटा कोई बात नहीं, शरीर का रोग है, असाता वेदनी कर्म का उदय है, इसको हम नहीं रोक सकते हैं, ये तो चलता ही रहेगा, क्या कर सकते हैं इसका। परंतु उस व्यक्ति ने रोते हुए, आंखों से आंसू निकालते हुए बार बार मुनिराज से कहा, महाराज ये धर्म की बात है, धर्म पे हमारा कलंक न लग जाए, इसलिए मैं आपसे बार बार निवेदन करता हूँ। मुनिराज ने कहा, तथास्तु, अभी तो रात पड़ी हुई है, तुम चिंता क्यों करते हो? चिंतन करो कि दिगंबर साधु ऐसे नहीं होते हैं, इस बात का तुम भी चिंतन करो और मैं भी चिंतन करता हूँ। उसने भी नमोकार मंत्र का जाप किया रात भर बैठ करके कि मेरे धर्म का कहीं बदनाम न हो जाए, मेरा धर्म कहीं दूर न हो जाए। आखिर मुनिराज ने भी अपने ध्यान में एक ही भाव स्तोत्र का पाठ रचा। एक ही भाव स्तोत्र का 25 श्लोकों में रात भर के अंदर उन्होंने पाठ रचा और उन्होंने ये कहा, भगवान मेरा शरीर ऐसा है, मेरे आत्मरूपी सिंहासन पर मुझे आपको बिठाना है, लेकिन कांटों से भरा मेरा ये आत्मा, मेरा मन कांटों से भरे सिंहासन के ऊपर भगवान आप कैसे विराजमान हो सकोगे? मेरा यह पाप जब तक दूर नहीं होगा तब तक भगवान मैं आपको मेरे मन सिंहासन पर विराजमान नहीं कर सकता। भक्ति करते हुए एक ही भाव स्तोत्र की रचना करी। प्रातःकाल रात भर के अंदर उन्होंने चिंतन किया, शरीर के रोग का विचार किया और उनने कहा, मेरा शरीर के रोग की मुझे कोई चिंता नहीं है, मिटे ना मिटे मेरे से कोई तकलीफ नहीं, शरीर में रोग उत्पन्न होता है, आत्मा में नहीं।
परंतु धर्म पे कलंक न लगे, बस इसके लिए मैं भगवान की भक्ति करता हूँ, भगवान की आराधना करता हूँ। और उन्होंने एक रात के अंदर 25 श्लोकों की रचना करके और एक ही भाव स्तोत्र को रच दिया। प्रातःकाल उनका शरीर कैसे हो गया? स्वर्णिम, सोने के समान उनका शरीर चमकने लगा। लेकिन उनने भी अपने एक अंगुली के अंदर उस कोढ़ को रख के रखा, छोटी अंगुली पे कोढ़ को रख के रखा और पूरा शरीर उनका सोने का बन चुका। आखिर प्रातःकाल उदय हुआ, सूर्य की लालिमा निकली। राजा तो रात भर बैठा ही था कि मुझे सुबह जाकर के दिगंबर साधुओं को देखना है। आखिर जिस व्यक्ति ने कहा था उस व्यक्ति को साथ लिया और पूरे मंत्री वगैरह सब साथ होकर के और खोज करने चले जंगल कि कौन सा साधु ऐसा दिखाई दे जो कोढ़ से भरा हुआ हो। मुनिराज जंगल में विराजमान थे, अपने ध्यान में लीन थे और शरीर उनका जैसे उगे हुए सूर्य के समान लालिमा से चमक रहा था। उनके शरीर से किरणें फूट रही थी, उनका शरीर का तेज जंगल के अंदर प्रकाशमान हो रहा था। उस व्यक्ति ने कहा, व्यक्ति से राजा ने पूछा कि कौन सा मुनि ऐसा जो दिगंबर तो ये कोढ़ से भरा हुआ हो। तुमने कहा दिगंबर साधु कोढ़ी होते हैं, मैंने तो यहाँ किसी को नहीं देखा कि जिसके शरीर में कोढ़ हो। उस व्यक्ति ने कहा महाराज यही जो बैठा हुआ है इसी के शरीर में पूरा कोढ़ कर से भरा हुआ था। मुनिराज ने अपना ध्यान छोड़ा और राजा ने नमस्कार किया। राजा ने नमस्कार करने से उसके मन में कितनी निर्मलता प्राप्त हुई कि व्यक्ति क्या-क्या बोलते हैं, किसके लिए क्या शब्द निकालते हैं, ये इन्हें कुछ पता नहीं होता है। जैसे उनने नमस्कार किया, गुरु ने आशीर्वाद दिया। गुरु तो मन पर ये ज्ञानी थे। उनने कहा कि राजन मेरा शरीर ऐसा ही था, जैसा इसने कहा था वैसा ही था, परंतु इस धर्म के कारण, इस धर्म में कहीं भी दाग न लग जाए, इसलिए मैंने रात्रि भर भगवान का स्तवन किया, भगवान का चिंतन किया और करने मात्र से मेरा शरीर ये कोढ़ से निवृत्त हो गया।
उनने अपनी अंगुली को दिखाया कि मेरा कोढ़ ये था, कितनी मवाद उसमें से निकल रही थी, लेकिन मैं इस पीड़ा का चिंतन नहीं करता। रोग तो शरीर में उत्पन्न होता है राजन, आत्मा में नहीं। ये पूर्वकृत उदय आता है। दिगंबर साधु ऐसे कभी होते नहीं है। कर्म का उदय किसके साथ कब आ जाए ये कोई पता नहीं होता है। इसलिए संसार के अंदर प्रत्येक प्राणी को यह सोचना चाहिए कि साधु कैसे होते हैं अथवा श्रावक कैसे होते हैं। आज श्रावकों की भी बहुत सारी पीड़ाएं उत्पन्न होती है। साधु को तो पीड़ाएं रहेगी तो वो सहन करेगा, जितने उसकी शक्ति है उस हिसाब से वो अपनी उसकी साधना करेगा कि जिसके द्वारा ये रोग मेरा दूर हो। लेकिन फिर भी वो रोग दूर करने के लिए नहीं, आत्मचिंतन अपने स्वयं के लिए करते हैं। उनकी असाता वेदनी पुण्य के कारण से वो स्वयं अपने आप दूर होती है। परंतु श्रावक भी जितनी शक्ति है उतना वो भी सहन करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। शक्ति के अनुसार सभी को अपने अपने क्रियाओं को कारण करना होगा, लेकिन फिर भी बार बार उस पीड़ा का चिंतन ना करो, क्योंकि आर्त ध्यान से क्या होगा, बार बार उस पीड़ा का चिंतन करोगे वो आर्त ध्यान कहलाएगा, और आर्त ध्यान से फिर नया कर्म और बनता चला जाता है। वेदना है, शरीर में बुखार आया है, शांति से सहन करो, दवाई लो, कोई तकलीफ नहीं है, दवाई से रोग दूर करो, लेकिन हाय हाय न करो। हाय हाय करने से आर्त ध्यान होता है, मेरा कब बुखार दूर होगा, दूर होगा, दूर होगा। ये तो जितने असाता है उतना तो वो फल देगा ही देगा आपको, बिना दिए तो जा नहीं सकता है। लेकिन फिर भी अगर आप शांति से उसे सहन करोगे तो वो पूर्व का बंधा कर्म तो स्वयं निर्जरा हो जाएगा, लेकिन आगे के लिए उस असाता का बंध आप न कर पाओगे। इसीलिए सबसे बड़ा रोग संसार के अंदर दो है, जन्म और मरण का। ये शरीर के रोग तो होते रहते हैं, आते रहते हैं और जाते रहते हैं। देखिए, एक भूख जो लगती है, तृषा जो लगती है, ये भी असाता वेदनी कर्म का उदय है हमारा। भूख प्यास लगना ग्यारह परिचय वेदनी कर्म के उदय से होते हैं। भूख लगती है, प्यास लगती है, सारी चीज़ें हमारे वेदनी कर्म का उदय है, लेकिन उसको पूरी करना नाम कर्म का उदय है, और उसमें राग द्वेष की परिणति करना मोह कर्म का उदय है।
मोहनी कर्म के उदय से अच्छा आया तो बहुत अच्छा लगा और नमक नहीं है तो बड़ा मुश्किल है खाना भी। इस प्रकार की जो चिंतन होता है ये मोहनी कर्म का उदय है। और भूख प्यास असाता वेदनी कर्म के उदय से होती है। और जो शरीर में ताकत आती है उसको खाने से ये हमारा नाम कर्म का उदय होता है। बिना खाए शरीर की ताकत भी समाप्त हो जाती है, लेकिन बज बसव नारायण सैनन जैसा जिसको प्राप्त होता है तीर्थंकरों के, उन्हें भूख भी नहीं लगती। वो जीवन भर न खाएं तो उन्हें कोई ज़रूरी नहीं, लेकिन फिर भी इस शरीर को चलाने के लिए, धर्म की साधना के लिए खाना पीना अवश्य करना होगा। इसीलिए खाते पीते हुए भी हम उस कर्मों की निजरा करें कि अनादिकाल से खाया फिर भी ये वेदनी कर्म मेरा शांत नहीं होता है। इस प्रकार की जो भावना करके हम खाना पीना भी करते हैं, रोग को भी सहन करते हैं और सहन करने का अभ्यास भी बनाते हैं कि हमें सहन हो कि शरीर में रोग होता है, आत्मा में नहीं। इस प्रकार की भावना करके हम पीड़ा चिंतन का विचार करें और अपने जीवन को सार्थक बनाने का।
आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Subscribe कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।